अगर आपकी class 8 की GK book ये है kid wiz class 8, and आप इस GK book का पेज नंबर 147 Chapter जिसका नाम है the test of strength, अगर आप इस Chapter को याद करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप एकदम सही वीडियो पे लैंड हुए हैं। मेरी आपसे ये गारंटी है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये सारे क्वेश्चंस ऐसे याद हो जाएंगे कि आप एग्जाम हॉल में खुद भी नहीं भूल पाइएगा। चलिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है the international body that governs rules for weight lifting is. Okay, तो पहले इस क्वेश्चन को हम कीवर्ड्स में ब्रेक करते हैं। हमारा कीवर्ड्स क्या क्या बनेगा? International body governs rule for weight lifting is. और अगर मैं आपको ऐसा बोलूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर इसी क्वेश्चन में ही छुपा हुआ है तो आप क्या बोलेंगे? चलिए अभी आपको मैं दिखाता हूँ कैसे। देखिए इसका आंसर है international weight lifting federation, I W F. International यहाँ से उठेगा, वेट यहाँ से उठेगा और बनेगा इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन। ये थोड़ा इजी था, आई होप आपको ये याद रहेगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन मूव ऑन करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the first Indian weight lifter Bharti Singh won bronze medal at. तो जो भारती सिंह थी उन्होंने ब्रोंज मेडल कहाँ पे जीता था? ओके, तो चलिए पहले इस क्वेश्चन को हम कीवर्ड्स में ब्रेक करेंगे, देन इसका ट्रिक देखेंगे। इस क्वेश्चन का कीवर्ड हमारा है first Indian Bharti Singh won bronze medal at. Okay, तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है फर्स्ट इंडियन पे। ओके, तो बेसिकली क्वेश्चन ये पूछ रहा है उन्होंने कहाँ पे जीता था, ठीक है, और वो हमारा आंसर अभी इसी क्वेश्चन से डिराइव होने वाला है। अभी दिखाता हूँ मैं आपको कैसे, ठीक है। फर्स्ट इंडियन आप ध्यान रखें। अब हम इसे पकड़ते हैं, हम थोड़ा इसे एक्सटेंड करते हैं कि इंडिया है कहाँ पे, ठीक है। अगर आप देखिएगा ये मैप है वर्ल्ड का, ठीक है, इंडिया यहाँ बैठा हुआ है, ओके, और India is a part of Asia, okay, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। एशिया ये देखिए इतना है एग्जैक्ट। अगर आपको एशिया देखना है गूगल कर लीजिए, आपको एकदम सही से दिख जाएगा कि एशिया कितना है। बट अभी आपको मैं रफ एस्टिमेट दे रहा हूँ, लगभग एशिया यहाँ से ये कलर कलर है, हाँ इतना एशिया है। तो बेसिकली यहाँ पे हमारा मेन पॉइंट क्या है, इंडिया ना एशिया में आता है, ओके, तो India is a part of Asia and हमारा आंसर क्या है, एशियन गेम्स। तो उन्होंने कहाँ पे जीता था, एशियन गेम्स में जीता था। आई होप आपको ये याद रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the Chinese weight lifter who won a gold medal in women 75 KG weight lifting division at Olympics 2008 is. Okay, तो Chinese weight lifter, okay, keywords आपको बता रहा हूँ मैं इस क्वेश्चन के, जिन्होंने जीता था गोल्ड मेडल वुमेन कैटेगरी में 75 केजी का ओलंपिक्स 2008 में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा अभी कीवर्ड हम पकड़ेंगे जिसे अपना आंसर डिराइव करने वाले हैं, वो है गोल्ड मेडल, ओके, गोल्ड, ठीक है। अब आपको मैं दिखाता हूँ कैसे इससे आंसर डिराइव होने वाला है। देखिए गोल्ड मेडल है, गोल्ड मेडल जीतने के लिए न्यूट्रिशन चाहिए कि नहीं चाहिए बॉडी में? चाहिए। तो बेसिकली न्यूट्रिशन किस चीज़ में मिलता है इंडिया में? काउज के मिल्क में ज़रूर मिलता है, ठीक है। तो बेसिकली गोल्ड मेडल जीतने के लिए अगर आप गाय का दूध पीजिएगा आपको न्यूट्रिशन मिलेगा, आपकी बॉडी मेंटेन रहेगी और there is a very high probability कि आप गोल्ड मेडल जीत लीजिएगा। मतलब कि किसी एक कॉम्पिटिशन में एकदम विनर बनिएगा आप, ठीक है। बट एक चीज़ जरूर ध्यान रखिएगा, विनर बनने के लिए न्यूट्रिशियस बहुत ज़रूरी है, ठीक है, जो कि हमें मिलेगा काउज मिल्क में, ठीक है। अब यहीं पे हमारा आंसर भी छुपा हुआ है, जो कि आंसर हमारा है काउज मिल्क, यस, गाय का दूध, ठीक है। इसी में हमारा आंसर है, काउ से काउ और मिल्क से एल आई, ठीक है। एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, ठीक है। गोल्ड मेडल उन्होंने जीता था, ठीक है, और गोल्ड मेडल जीतने के लिए चाहिए इस बॉडी में न्यूट्रिशन, ठीक है। न्यूट्रिशन कहाँ से मिलेगा? काउज के मिल्क से मिलेगा। काउ का मिल्क में क्या है? Cow, C O W M I L K, उसी से उनका नाम में डिराइव हो रहा है C A O, cow cow, almost same है, ठीक है। और मिल्क से ली, एल आई, ठीक है, ली, एल आई ई, समझ गए मेरा बात आप? आई होप आपको एग्जाम हॉल में याद रहेगा। चलिए हम आगे मूव ऑन करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Lu Yong 85 KG weight lifter belongs to. तो बेसिकली ये एक वेट लिफ्टर का नाम है एंड ये हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये किस कंट्री को बिलोंग करती है। ओके, पहले से हम कीवर्ड्स में ब्रेक करेंगे। Lu Yong 85 KG weight lifter belongs to, ठीक है, ये थोड़ा इजी है। देखिए ये नाम भी थोड़ा चाइनीज नाम है, नहीं है क्या? लू योंग, ऐसा थोड़ा आप याद रखिएगा, ठीक है। बिलोंग्स टू चाइना। मुझे ज़्यादा नीड नहीं लगी यहाँ पे ऐसा कुछ ट्रिक बनाने की, बिकॉज थोड़ा डायरेक्टली दिख रहा है कि चाइनीज़ नाम है। अगर आपको लग रहा है कि मैंने कुछ पॉइंट मिस किया है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, आई विल इंप्रूव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूव ऑन करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the Indian weight lifter who won a bronze medal in 2000 summer Olympics at Sydney is. Basically आपको उस प्लेयर का नाम बताना है। ओके, पहले हम इसे ब्रेक करेंगे कीवर्ड्स में। इंडियन वेट लिफ्टर, ठीक है, जिन्होंने जीता ब्रोंज मेडल, ठीक है, इन 2000 समर ओलंपिक्स। ओके, और समर ओलंपिक्स कहाँ पे हुआ था? सिडनी पे हुआ था। ओके, तो चलिए अब हम जरा देखते हैं इसका ट्रिक कैसे बन रही है। देखिए थोड़ा सा मेरे साथ आप कैरी ऑन कीजिएगा, अभी मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पे क्या क्या मैंने लिखा है, ठीक है। When someone win bronze and comes back home then his और हर पेरेंट्स टेल देम, ठीक है। देखिए यहाँ पे उन्होंने गोल्ड नहीं जीता, ये इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पे उन्होंने ब्रोंज जीता है। ब्रोंज किसे दिया जाता है? तो थर्ड पर्सन में आता है, समझ रहे हैं आप। फर्स्ट को गोल्ड, सेकंड को सिल्वर, थर्ड को ब्रोंज। ओके, तो जब कोई बंदा या बंदी ब्रोंज मेडल जीत के घर वापस आएगा, ठीक है, तो उनके पेरेंट्स क्या बोलेंगे उन्हें, ठीक है, मेहनत करते रहो, ठीक है, करना है तुझे नाम बड़ा पूरे महाअर्थ में। देखिए थोड़ा सेंस नहीं बन रहा, आई नो दैट, बट अगर आपको आंसर याद करना है तो आपको थोड़ा मुझे झेलना होगा, ठीक है। और उसमें यही चीज़ है, कि पेरेंट्स देखिए ऐसा बोलते हैं ना, आप जब घर आइएगा कि आप मेहनत करते रहिए, ठीक है, और अभी आपको नाम बड़ा करना है पूरे दुनिया भर में। तो उसी को मैंने हल्का सा घुमा के यहाँ पे लिखा हुआ है कि कोई बंदा या बंदी जब मेडल जीत के घर वापस आया, ठीक है, तो उसके पेरेंट्स ने उन्होंने क्या बोला, मेहनत करते रहो, ठीक है, मेहनत करते रहो, करना है तुझे नाम बड़ा पूरे महाअर्थ में, ठीक है। और इसी लाइन में पूरा हमारा उस बंदे का नाम छुपा हुआ है। यस, देखिए मेहनत करते रहो, ठीक है, समझ गए, करना, करना, ठीक है, यहाँ देखिए करना नाम उनका है पहले, करनाम, करना है तुझे नाम बड़ा, तो कर नाम, ठीक है। जब कोई बंदा ब्रोंज जीत के घर आएगा तो क्या बोलेंगे, मेहनत करते रहो, करना है तुझे नाम बड़ा, तो वही कर नाम, ठीक है, करनाम यहाँ पे हुआ। और पूरे महाअर्थ में, पूरी दुनिया भर में, तो उसका सिनोनिम क्या है यहाँ पे, मलेश्वरी। तो हमारे प्लेयर का क्या नाम है, करनाम मलेश्वरी। आई होप आपको ये सेंटेंस याद रहेगा एग्जाम हॉल में और आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख पाइएगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन मूव ऑन करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the headquarter of Indian weight lifting federation is located in. देखिए यहाँ पे हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, ये इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का बात हो रहा है। यस, इसे आप जरूर दिमाग में रखिएगा, ठीक है। और मैं आपको क्या बताऊंगा यहाँ पे कि देखिए इंडिया में सारा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ना न्यू दिल्ली में है, ठीक है। तो वैसे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हुआ, ये एक हेडक्वार्टर है पूरे वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का, तो ये भी न्यू दिल्ली में है, ठीक है। ये थोड़ा ईजी है, आई होप आपको ये याद रहेगा। Headquarter in India, weight lifting federation, New Delhi. But याद रखिएगा ये इंडियन हेडक्वार्टर का बात हो रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में थोड़ा चीजें घूमने वाली है। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the headquarter of international weight lifting federation is located in. अब यहाँ पे बात हो रही है इंटरनेशनल, ये इंडिया की बात नहीं हो रही, तो इसका आंसर न्यू दिल्ली तो नहीं होगा, ठीक है। अब चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का आप कैसे नाम याद रखिएगा कि ये कहाँ पे लोकेटेड है। ओके, सबसे पहले हमने इसे कीवर्ड्स में तोड़ लिया, headquarter international weight lifting federation. Okay, अब थोड़ा सा इसका स्टोरी देखते हैं हम। देखिए जहाँ पे भी ये होगा, ठीक है, आप ऐसा एज्यूम कीजिए कि उस प्लेस में अगर बग्स होंगे, बग्स समझ रहे हैं आप, कॉकरोचेज और, और भी बग्स होते हैं जो, तो जहाँ पे बग्स होंगे वहाँ पे वेट लिफ्टिंग करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आप वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं, कोई बग आ गया, गड़बड़ हो गया, आप डिस्टर्ब हो गए। तो basically some place where there are no pest, ठीक है, क्योंकि they will disturb the weight lifting, समझ रहे हैं बात। तो ऐसा कोई जगह है जहाँ पे कोई भी पेस्ट नहीं है, कहीं कोई बग्स नहीं है, ठीक है, तो पेस्ट याद रखिएगा। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड है कि ये ऐसा जगह पे है जहाँ पे कोई भी पेस्ट नहीं है, नो पेस्ट। ओके, अब ये कैसे होगा, देखिए पूरी तरह से किसी चीज़ को मिटाना is very very next to impossible. आप डाल दीजिएगा कोई दवाई तो वो पेस्ट मर जाएंगे, बट फिर और आ जाएंगे, ठीक है। तो इसका तरीका क्या है कि उनको आप जड़ से मत ख़त्म कीजिए, ठीक है। आप ऐसा कीजिए, आप ऐसे एरिया में जाइए जहाँ पे वो पेस्ट ना बूढ़े हो गए। यस, बूढ़े समझते हैं ना, वीक हो गए, दौड़ ही नहीं पाएंगे, चल ही नहीं पाएंगे, तो वो आपका वेट लिफ्टिंग में थोड़े डिस्टर्बेंस करने आएंगे, वो अपना रूम में आराम से बैठे हुए रहेंगे। Yes, that I also mean here is that is, मैं आपको आपने बताया कि total no pest is quite difficult to achieve. इसका ऑल्टरनेटिव क्या है कि आप पूरी तरह से पेस्ट को मत खत्म कीजिए, बट ऐसे एरिया में जाइए जहाँ पे बूढ़े पेस्ट है, ठीक है। ऑल्टरनेटिव क्या है, बूढ़ा पेस्ट जिस बहुत वीक है, जो उसके पास एनर्जी बिल्कुल भी नहीं है, तो वो आपका weight lifting, weight lifting disturb करने के लिए नहीं आएगा। ओके, तो बूढ़ा pest, they are weak, so there will no disturbance. देखिए वीक है तो डिस्टर्ब आपको नहीं करेगा ये, ठीक है। सो Budapest is our answer also. कहाँ पे इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का हेडक्वार्टर है? Budapest. Yes, B U D A P E S T. I hope आपको ये स्टोरी याद रहेगी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव ऑन करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the Indian women weight lifter who won a gold medal in Commonwealth Games Glasgow. ठीक है, अब पहले सबसे पहले हम इसे कीवर्ड्स में ब्रेक करेंगे। इंडियन वेट लिफ्टर, ठीक है, who won a gold medal in Commonwealth Games Glasgow. ठीक है, अब यहाँ पे जो कीवर्ड मैं यूज करके आपको आंसर याद कराने वाला हूँ वो है गोल्ड मेडल, ठीक है, और कॉमनवेल्थ गेम्स। ठीक है, अब देखिए कॉमन को हिंदी में क्या कहते हैं हम लोग, क्या कहते हैं? सामान, ठीक है। वॉन, उन्होंने जीता ना गोल्ड मेडल, ठीक है ना, तो वॉन को हिंदी में क्या कहते हैं? जीत, कहते हैं कि नहीं कहते? और गोल्ड मेडल कौन लोग जीतता है भाई? जो लोग तेज होते हैं, स्मार्ट पीपल, ठीक है, तो चालू लोग, स्मार्ट पीपल को हिंदी में क्या कहेंगे? चालू लोग कहेंगे। तो कॉमन सामान, वॉन जीत, गोल्ड मेडल कौन जीता है? स्मार्ट लोग, चालू लोग, ठीक है। और गोल्ड का एक और क्वालिटी क्या है? वो चमकीला होता है, होता है, यस। और आफ्टर गेटिंग गोल्ड, जब गोल्ड मेडल आप जीत जाइएगा तो आपका मुंह खुश हो जाएगा, खुश हो जाइएगा ना, सीधा सीधी आपका खुश मुंह, समझ रहे बात, मुंह आपका खुश हो गया, यस। अब आप देखिए यहाँ पे मैंने पांच पॉइंट्स नोट करवाए हैं आपको, और मैं इस पांचों का यूज़ करके आपको फाइनल आंसर बताने वाला हूँ। और मैं आपको कहूँगा कि आपको आंसर पता है, बस आपको थोड़ा अरेंज करना है। अभी दिखाता हूँ मैं आपको कैसे, ठीक है। ये देखिए, वन, वन वॉज सामान, ठीक है, सामान का सा, कॉमन को हिंदी में लिखा था कॉमनवेल्थ गेम से कॉमन लाए थे तो सामान लाए थे सा, ठीक है, उनसे बना ये सा, ठीक है। और उन्होंने जीता था, वो उनको जीत कहते हैं ना हिंदी में, तो उन्होंने जीता था, तो इनका पहला नाम क्या हुआ? संजीता, ठीक है, कॉमनवेल्थ से सा और वॉन से जीता, ठीक है, संजीता, याद हो गया आपको। और एक चीज़ बताया था मैं आपको, गोल्ड जीतने के बाद क्या होता है? खुश मुंह, मुंह खुश हो जाता है, तो वही इनका नाम है कुमुह, खुश का खु मुख, खुश मुख, समझ रहे हैं आप मेरा बात। तो आप हल्का से हल्का चीज़ याद रखिएगा, बाकी आप स्टोरी याद रखिएगा, तो आप ये नाम कभी नहीं भूलिएगा, संजीता खुमुख, ठीक है। और नेक्स्ट चीज़ था गोल्ड के बारे में। गोल्ड आपको मैं क्या बताया था, क्वालिटी क्या है इसका? चमकीला क्वालिटी है, तो चमकीला का चम, ठीक है, और गोल्ड कौन लोग जीतता है? स्मार्ट लोग जीतते हैं, मतलब चालू लोग। तो चालू का चानू, समझ रहे? तो इनका नाम क्या है? संजीता कुमुख चमचानू। ओके, और मैं ये कैसे लेके आया? मैं सिर्फ आपके क्वेश्चन से ही आंसर बनाया और कुछ मैंने एक्स्ट्रा यूज नहीं किया यहाँ पे। Indian women lifter gold medal in Commonwealth Games, gold medal use हुआ और कॉमनवेल्थ गेम यूज हुआ, बस। आई होप आपको ये स्टोरी आपके एग्जाम हॉल में याद रहेगी। तो हमने इस चैप्टर का खेल समाप्त कर दिया है और मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप मेरा खेल समाप्त मत कीजिए, ठीक है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल हुई, ठीक है। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा इसी तरह से और वीडियो बनाते रहने का। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन का पहला लिंक मैं डाल दे रहा हूँ इस पूरे GK book का प्लेलिस्ट, जिससे कि आप इस GK book के हर एक चैप्टर को इसी तरह से ट्रिक्स का यूज़ करके याद कर पाइएगा। गाइस, अगर आपको इसी तरह से किसी और सब्जेक्ट का या किसी और चैप्टर का ट्रिक्स के फॉर्मेट में वीडियो चाहिए जो आपका रटना आसान कर दे, तो ये रहा मेरा Instagram आईडी। आप मुझे यहाँ डायरेक्टली मैसेज करके बताइए कि आपको किस चीज़ का वीडियो चाहिए and I will try my best to get it done.